जय हिंद। इस वीडियो में बात करने वाले हैं globe textile कंपनी के बारे में। देखिए, globe textile हम लोग जानते हैं कि टेक्सटाइल सेक्टर की, टेक्सटाइल इंडस्ट्री की एक जानी पहचानी कंपनी है। हालांकि इन दिनों इसका प्राइस निगेटिव में जा रहा है, नीचे जा रहा है। इस वीडियो में इसके ऊपर तफसील से बात होगी कि प्राइस नीचे क्यों जा रहा है, ऊपर उठने के क्या चांसेज हैं, हमें इसमें बने रहना चाहिए या एग्जिस्ट कर जाना चाहिए। एकदम काम की बात होगी, कोई घुमा फिरा की बात नहीं करूंगा, बस आप लास्ट तक बने रहिए। लेकिन शुरुआत करते हैं एकदम शुरू से। हम जानते हैं कि जो globe textile कंपनी है यह ट्रेडिंग और मैन्युफैक्चरिंग करती है टेक्सटाइल प्रोडक्ट का। अब टेक्सटाइल प्रोडक्ट्स कौन कौन से हैं तो आपको मैं बता दूं कि यह कंपनी जीन्स बनाती है, प्रिंटेड फैब्रिक, यार्न्स और पीपीई सूट भी बनाती है। और इन दिनों अगर देखा जाए तो कंपनी फेस मास्क भी बना रही है। ये सब इसका प्रोडक्ट हो गया जो टेक्सटाइल का प्रोडक्ट है। और यह ट्रेडिंग भी करती है। ट्रेडिंग कहने का मतलब हुआ कि कंपनी जो प्रोडक्ट बनाती है उसकी खरीद फरोख्त भी मर्चेंट से या बड़े लेवल पर करती है, तो उसको कहते हैं ट्रेडिंग करना। तो ये तो हो गया कंपनी का बिजनेस मॉडल। लेकिन इन दिनों हम अच्छी तरह जानते हैं कि जो ओवरऑल भारत में टेक्सटाइल सेक्टर है, इन दिनों टेक्सटाइल सेक्टर के दिन अच्छे नहीं चल रहे हैं। टेक्सटाइल सेक्टर की जितने भी कंपनियां हैं भारत में आप देखेंगे तो उनके प्राइस में गिरावट आया है, उनकी प्राइस कम हुए हैं। लेकिन इसका ये मतलब नहीं हुआ कि टेक्सटाइल सेक्टर ख़राब है। अगर इस कंपनी की बात करें तो आपने देखा बिजनेस मॉडल काफ़ी शानदार है, टेक्सटाइल सेक्टर से जुड़ी हुई कंपनी है। और हम अच्छी तरह जानते हैं कि आने वाले समय में टेक्सटाइल सेक्टर बूम करने वाला है, यानी कि इसका जो फ्यूचर है वो ब्राइट होने वाला है। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि भारत की जो सरकार है वो भी टेक्सटाइल इंडस्ट्री को बढ़ावा देने के लिए काम कर रही है, प्रयासरत दिख रही है। और सरकार का एम है कि 2025 तक भारत को टेक्सटाइल सेक्टर में दुनिया में नंबर 1 बनाना है। हमें यह पता है अच्छी तरह की बांग्लादेश भी टेक्सटाइल सेक्टर के मामले में भारत से आगे निकल गया है। तो कहीं ना कहीं सरकार आगे लाने के लिए प्रयासरत है और सरकार के प्रयास भी दिख रहे हैं। तो हमें टेक्सटाइल सेक्टर को इग्नोर करके नहीं चलना है और ना ही टेक्सटाइल सेक्टर की जितनी कंपनियां हैं और विशेषकर इस तरह की जो छोटी कंपनियां हैं, मैं ऐसा इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि छोटी कंपनियों में देखिए रिस्क तो होता ही है, लेकिन रिवार्ड भी बहुत अधिक होता है, इसलिए globe textile को इग्नोर नहीं किया जा सकता। अब बात करते हैं बेसिक की, यानी कि इस कंपनी का जो बेसिक हाल चाल है उसके बारे में जान लेते हैं। तो देखिए, हम जानते हैं globe textile का मार्केट कैप लगभग 96-97 करोड़ के आसपास है। और इसका शेयर प्राइस देखें तो आज के दिन इसका शेयर प्राइस रहा है 6 रुपये 40 पैसा। आज के दिन की प्रॉपर बात करें तो आज इसमें गिरावट आया है लगभग 3% के आसपास और पिछले कई दिनों से इसमें गिरावट ही चल रहा है, जैसे मैंने शुरू में बताया आपको। लेकिन इतनी हैवी गिरावट के पीछे वजह यह है कि ये स्टॉक अभी लोअर सर्किट में चल रहा है और आप अच्छी तरह जानते हैं कि जब कोई स्टॉक लोअर सर्किट में होता है तो उसमें प्राइस नीचे जाता है। अभी इस कंपनी का जो शेयर प्राइस है अपने सपोर्ट लेवल के पास ठहरा हुआ है। आप जानते हैं सपोर्ट लेवल वो जगह होता है जहां से प्राइस सपोर्ट लेकर ऊपर उठता है। लेकिन क्या इस बात की गारंटी है कि जहां पर अभी प्राइस ठहरा हुआ है, इसका अपने करंट लेवल के आसपास जो इसका प्राइस है वहीं पर इसका सपोर्ट लेवल भी है, यहाँ से ऊपर उठेगा? मान लेते हैं कि अगर इस सपोर्ट लेवल को ब्रेक करके इसका प्राइस नीचे आता है तब यह कहाँ तक आ सकता है? आ सकता है 2-2.5 रुपये के आसपास। लेकिन क्या आपको 2-2.5 रुपये तक आने तक इंतजार करना है? नहीं, आपको प्राइस जैसे सपोर्ट लेवल को ब्रेक करके नीचे आता है तो आप निकल जाएंगे। मुझे जहाँ तक पर्सनली ऐसा लगता है कि अपने जो सपोर्ट लेवल के आसपास अभी यह स्टॉक खड़ा है उससे नीचे नहीं आएगा, क्योंकि आप देखेंगे तो ये जो प्राइस है 6 रुपये 40 पैसा, वो अभी भी जो इसका प्रीवियस लो है जहाँ पर कई सालों से ये स्टॉक ट्रेड करते हुए आ रहा था उससे अभी काफ़ी ऊपर है। तो जब तक यह प्राइस अपने सपोर्ट लेवल से ऊपर है, इसके नीचे आने की या अपने सपोर्ट लेवल को ब्रेक करने की ये चेष्टा नहीं करें, इसलिए आपको चिंता करने की कोई बात नहीं है। बहुत से लोग कह रहे थे कि मैं पहले काफ़ी बुलिश था इस स्टॉक पर, लेकिन इसका प्राइस नीचे जा रहा है। तो आप देखिए ना, जितने भी टेक्सटाइल सेक्टर की कंपनियां सभी के प्राइस नीचे जा रहे हैं। पार्टिकुलर एक यही कंपनी नहीं जिसका प्राइस नीचे जा रहा है, ट्राइडेंट का प्राइस भी नीचे जा रहा है। और एक बात आपको बता दूं मैं कि चूंकि यह penny stocks है, penny stocks में रिस्क होता है, तो आप हमेशा रिस्क मैनेजमेंट फॉलो करके चलें, आपको नुकसान नहीं होगा, तनाव नहीं होगा। तो आपको अपना रिस्क मैनेजमेंट बेहतर करके चलना होगा। उम्मीद करता हूँ इस स्टॉक के बारे में आपको सारी जानकारी मिल गई होगी। फिर भी अगर मन में कोई सवाल है या टेक्सटाइल इंडस्ट्री के बारे में कोई सवाल है तो आप comment में पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।